नमस्कार, मैं हूँ आंचल, आप देख रहे हैं Today24 News. आइए नजर डालते हैं आज की कुछ बड़ी खबरों पर।
रुड़की के मोहनपुरा क्षेत्र में स्थानीय लोगों ने पिछले कई सालों से सड़क निर्माण न होने की शिकायत करते हुए जल भराव के कारण हो रही बड़ी समस्या को लेकर जनप्रतिनिधियों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। स्थानीय लोगों का कहना है कि पिछले कई सालों से उनके क्षेत्र में जनप्रतिनिधि के द्वारा सड़क निर्माण नहीं कराया गया, जिसके चलते सड़क पर हर समय जल भराव की स्थिति बनी रहती है और हाल फिलहाल जल भराव के कारण क्षेत्र में बीमारी भी फैली हुई है। पानी में मच्छरों के कारण डेंगू भी क्षेत्र में फैला हुआ है और इन्फेक्शन की बीमारी भी फैल रही है। लोगों का आरोप है कि कई बार जनप्रतिनिधियों से इस संबंध में गुहार लगाई गई, लेकिन सिवाय आश्वासन के आज तक कोई समाधान नहीं हो पाया। वहीं स्थानीय लोगों का ये भी आरोप है कि यशवंत नगर निगम में आता है, लेकिन नगर निगम के द्वारा बीमारी फैलने पर भी कोई ध्यान नहीं दिया गया। कूड़ा उठाने के लिए भी नगर निगम का कोई कर्मचारी यहाँ नहीं आता। वहीं स्थानीय लोगों के द्वारा नारेबाजी कर अपना विरोध भी जताया गया और समाधान न होने पर आने वाले चुनाव में चुनाव बहिष्कार की चेतावनी भी दी गई।
बहुत दिक्कत हो रही है भैया, बच्चे बड़े परेशान है और वायरस भी फैल गया था यहाँ पर, सारे बच्चे बीमार थे बहुत ज्यादा, आने जाने के लिए बड़ी प्रॉब्लम हो रही, बहुत दिक्कत हो रही, सब बच्चों की तबीयत खराब चल रही, घर घर में बीमार चल रहे हैं, व्यवस्था नहीं हो रही तो फिर वोट देने का कैसे अधिकार बना, आप ये बताओ।
घर घर में बीमार पड़े
आज तक यही हो रहा, अब बनेगी अब बनेगी, आज तक कुछ नहीं व्यवस्था हुई। हम कोई वोट नहीं देने के समाधान, अगर वहाँ समाधान वोट भी नहीं।
समाधान समाधान नहीं तो वोट नहीं।
एप्लीकेशन नगर निगम में भी तीन बार दे चुका हूँ मैं, मेरे पास स्लिप भी रखी है और मुख्यमंत्री के यहाँ भी हमने लेटर डाले हैं कि हमारी सड़क का, इसका पानी का कोई समाधान हो, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती है। ऊपर से अगर कोई ऑर्डर किसी को आ रहा है तो यहाँ पे तो पार्षद करेगा जो भी आएगा। पार्षद साहब का कहना यही है बस कि एक महीने में हो जाएगी, एक महीने बाद उनसे अगर हम मिलते हैं उसके बाद बोलते हैं यार ऊपर से कैंसिल होगी, अब दोबारा टेंडर पास कराना पड़ेगा इस सड़क का। तो बस ये आश्वासन ही मिल रहा है, काम कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पे जी। बीमारी है जी, डेंगू की बीमारी फैल रही है इस टाइम, बच्चों को स्कूल आने जाने में इतनी परेशानी है, कोई किसी का भी बच्चा पानी में गिर जाता है। अब आप खुद देख लो कितना बुरा है, इधर भी और इधर भी दोनों रास्ते हैं मैन। किसी की मौत हो जाए, किसी के घर में शादी ब्याह कोई फंक्शन हो, कोई नहीं, सब इसी से आना जाना सब यहीं से करना पड़ता है जी।
आने वाले समय में जैसे चुनाव होंगे।
भाई प्रतिनिधि से यही कहना है जी, आगे यहाँ अगर वोट मांगने, अगर हमारा कोई समाधान नहीं होता है तो पूरा ये हमारा जो एरिया है किसी को वोट नहीं देगा।
पूरा है, ठीक है, और हमारी जो समस्या है वो इस पानी को लेके है, इस रोड को लेके है। इस पानी के चलते ये पानी रुका हुआ है, यहाँ पे बीमारी पैदा हो रही है, इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, डेंगू की बहुत ज़्यादा शिकायत है। और सबसे बड़ी बात यह है कि किसी के घर में मौत मिट्टी हो या फिर खुशी का काम हो, इसी पानी में को निकल के जाना पड़ता है। इसके अलावा हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। हमने हर तरीके से कार्रवाई करी पर कोई सुनवाई नहीं हुई किसी भी तरीके की। अपनी आवाज़ को उठाया है पर यह कहा जाता है कि एप्लीकेशन रिसीव होगी, रिसीविंग हमको देते भी हैं वापस, पर उसके बाद थोड़े दिन में सुनने को आता है कि आ, कोई कार्रवाई नहीं हो रही, किसी तरीके का कोई काम नहीं हो रहा।
आज के लिए बस इतना ही। बने रहिए Today24 News के साथ। धन्यवाद।